हर हर महादेव dailypractice series के डे थर्टी टू में आपका स्वागत है। पार्ट बी हमारा चल रहा है सिक्सटी डेज़ की प्रैक्टिस सीरीज़ का पार्ट ए ऑलरेडी हम कर चुके हैं। सुबह की शुरुआत पाँच मिनट मॉर्निंग मैनिफेस्टेशन के साथ में। एडवांस मैथ में हम मेंसुरेशन कर रहे थे गगन प्रताप सर से। टू डी हम कंप्लीट कर चुके हैं और पंद्रह घंटे की स्पेशल क्लास हम देख रहे हैं, जिसमें हम हर रोज़ वन पॉइंट फाइव आवर यानी कि डेढ़ घंटे की क्लास लेते हैं। दस दिन के हिसाब से हमने डिवाइड कर रखा है। साढ़े सात घंटे की क्लास हम ऑलरेडी देख चुके हैं। आज आपको आगे की डेढ़ घंटे की क्लास करनी है। कॉन्सेप्ट्स अपनी क्लियर करना, अंडरस्टैंड करना प्रॉपरली और चीज़ों को नोट डाउन कर लेना। जो भी क्रूशियल चीज़ें हैं आपको लगता है इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट समझा रखा है। ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप अच्छे से समझ कर चलना। अर्थमेटिक का एवरेज चैप्टर से आपको दस क्वेश्चन करने हैं। किसी भी बुक से आप कर सकते हैं। आपके पास पिनेकल है, राकेश यादव है, किरण है, जो भी बुक आपके पास है आप दस क्वेश्चन करना। आप अपने नोट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो एक सौ पंद्रह दिन के डेली टारगेट में आपने चैप्टर करते हुए नोट डाउन किए थे क्वेश्चन, वो कर सकते हैं। वरना आपने कोई बैच से क्लास ली थी और तब नोट डाउन किए थे तो वो भी कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होने चाहिए, टाइम लगा के आप कर लेना। कुछ भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आता है तो उसको नोट डाउन कर लेना ताकि फाइनल रिवीजन में हमारे लिए ईजी हो जाए। पर प्रैक्टिस में आज आपको SSC math PYQ mock test series में जाना है टेस्ट बुक पे, और वहाँ पे एमटीएस के दो हज़ार तेईस वाले सेक्शनल टेस्ट में थर्टी टू, थर्टी थ्री और थर्टी फोर करना है। सिक्सटी क्वेश्चन है ये आपके। एक पेपर देना, एनालिसिस करना, फिर दूसरा पेपर देना, एनालिसिस करना। बिना एनालिसिस के आप कोई भी पेपर आगे मत देना। एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम हुई, जिसमें टाइम ज़्यादा लगा, आपने तुक्का मार दिया या कोई कॉन्सेप्ट नया था, तो उन सब चीज़ों को आप नोट डाउन कर लेना। तिलस्मी नोटबुक मैंने आपको कहा था एक तिलस्मी नोटबुक लगा कर रखें जिसमें आप ये सारे क्वेश्चन नोट डाउन करें। रीजनिंग में SSC reasoning PYP mock test series में आप जाएँगे तो वहाँ पे जीडी दो हज़ार तेईस के सेक्शनल टेस्ट है, थर्टी वन थर्टी टू आप करना, फोर्टी क्वेश्चन विद एनालिसिस करना, पहले एक पेपर देना फिर एनालिसिस करना। और इसी टेस्ट सीरीज़ में सेवेंटी फाइव डेज़ का हार्ड चैलेंज है जिसमें आपको डे ट्वेंटी सेवन की तीन क्विज करनी है, फोर्टी क्वेश्चन है, इनकम्प्लीट पैटर्न का है और पजल का है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जहाँ चैप्टर स्पेसिफिक हो जाता है वहाँ एनालिसिस आप अच्छे से किया करो ताकि आपको पता रहे कि आपकी कोर प्रॉब्लम कहाँ है। ये चैप्टर स्पेसिफिक क्विज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो इनको अच्छे से करना, एनालिसिस आप ध्यान से करना। दोनों ही चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जो भी क्वेश्चन आपसे गलत हुआ, आपने तुक्का लगा दिया या जिस टाइम कंज्यूमिंग था, आपको लगा कि कुछ नया बता रखा है, तो उसको नोट डाउन कर लेना नोटबुक में ताकि फाइनल रिवीजन में आपके लिए ईजी हो जाए और वो सारे क्वेश्चन एक जगह नोट डाउन किए हों जिनमें आपको प्रॉब्लम हुई थी। इंग्लिश में SSC English PYP mock test series में सीपीओ दो हज़ार बाईस वाला सेक्शनल टेस्ट तीन आपको देना है। पचास क्वेश्चन है, अच्छे से एनालिसिस करना, समझ कर चलना। ये जो क्विज़ है ये कंपैरेटिवली ईजी है सीपीओ वाली।
यहाँ पर पचास क्वेश्चन आपको दे रखे हैं तो आप इनको ध्यान से करना। सिली मिस्टेक होने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं तो आप अवॉइड करना कि आपसे सिली मिस्टेक ना हो, एक्यूरेसी अपनी बनाए रखना। इसी टेस्ट सीरीज़ में सेवेंटी फाइव डेज़ हार्ड चैलेंज है, जिसका डे ट्वेंटी वॉइस आपको करना है। बहुत ईजी है, पर पता है इसमें बहुत ही गलतियाँ हमसे हो जाती हैं। जो जितना इजी चैप्टर होता है ना, उसमें हम बहुत गलतियाँ कर ही देते हैं। मुझसे बहुत ज़्यादा हो जाती थी। तो फोर्टी क्वेश्चन आप मुझे ये बताना कि आपसे कितने सही हुए हैं, ये ज़रूर आप मुझे बताना कि आपने कितने क्वेश्चन, चालीस में से कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं। और इसी में ना आपको वोकैब विजन मिलेगा, जिसका आपको डे थर्टी सिक्स करना है। डे थर्टी सिक्स की पहली क्विज ही करना बस आप। दस क्वेश्चन है सिनोनिम वाली, वो दस क्वेश्चन आप करना। फ्रीक्वेंटली पूछे गए हैं तो आप ध्यान से करना, अच्छे से समझ कर चलना और ऑप्शंस वाले को भी पढ़ कर चलना। जीके में SSC GK PYP mock test series में आप जाएंगे, स्टेनो दो हज़ार तेईस वाला सेक्शनल टेस्ट टू देना, पचास क्वेश्चन है, पचास कॉन्सेप्ट हैं, तो अच्छे से एनालिसिस ध्यान से करना, रीड करके चलना। सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि किस क्वेश्चन के बारे में क्या दे रखा है, कॉन्सेप्ट क्या है, इसका कोर आइडिया क्या है, वो आपको पता होना चाहिए। पाँच मिनट की नाइट मैनिफेस्टेशन करना। हर हर महादेव।